नमस्कार, आज हम भव्य भारतीय किचन में milk cake की बिल्कुल नई वीडियो लेकर आए हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ जाए तो एक लाइक शेयर तो ज़रूर कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं milk cake बनाना। ये गैस पर मैंने एक कढ़ाई रख ली है और इसमें अब मैं डालूँगी 500 सौ एम एल फुल क्रीम दूध। अगर आपके घर में गाय भैंस का दूध है तो तो सबसे अच्छा है, लेकिन नहीं है तो आप पैकेट का दूध ले लीजिए, वो तो सभी जगह मिल जाता है। दूध में उबाल आने देते हैं और इसको कड़छी से भी चलाते रहेंगे। दूध को थोड़ा गाढ़ा होने तक पकने देंगे। दूध थोड़ा गाढ़ा हो गया है, अब मैं इसमें मिला रही हूँ एक कटोरी दानेदार मावा, जो मैंने पहले निकाल के रख लिया था। दानेदार खोआ निकालने के लिए आप दूध में एक दो पिंच साइट्रिक एसिड डाल दोगे तो दूध हल्का हल्का फट जाएगा, बहुत ज़्यादा नहीं फटेगा। और बस जब इसका खोआ बनेगा तो वो दानेदार ही खोआ निकलेगा। देखो कितना बढ़िया और दानेदार खोआ निकल रहा है, लेकिन इसको हम लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो ये तले से चिपक कर जल जाएगा और फिर हमारे milk cake का सारा स्वाद ही ख़राब हो जाएगा। और जो ये थोड़ा बहुत कढ़ाई के चारों तरफ किनारों पर भी चिपक जाता है ना, इसको भी आप बार बार हटाते रहिए। इसमें मैं मिला रही हूँ पौना कटोरी कच्ची चीनी, वज़न में ये डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम है। इसका अंग्रेजी में नाम रॉ शुगर है और कहीं कहीं इसको खांड या कच्ची खांड भी कहते हैं। होती ये भी चीनी है, लेकिन ये चीनी की तरह सफ़ेद नहीं होती, क्योंकि चीनी को तो बहुत ज़्यादा पकने के बाद ही वो सफ़ेद बनती है। पाँच छः हरी इलायची है, इसको भी क्रश करके इसमें मिला लेते हैं। अभी इसको हम हाई फ्लेम पर और ज़्यादा गाढ़ा होने देते हैं। जैसे जैसे दूध गाढ़ा होता जाएगा, इसमें से दूध की छींटें उछल कर बाहर आएंगी, वो आपको जला सकते हैं, इसलिए आप अपने आप को भी बचा कर रखना। दो चम्मच मिला रहे हैं इसमें देसी घी, क्योंकि पाउडर का दूध या पैकेट के दूध तले में चिपकता रहता है, इससे ये तले में कम चिपकेगा। पहले से पकते पकते देखो ये गाढ़ा तो हो गया है, लेकिन अभी milk cake बनने के लिए इसको दो तीन मिनट और पकाना है, क्योंकि अभी ये फैल रहा है। milk cake बनाने के लिए अब ये बिल्कुल तैयार हो गया। ये आप भी देख सकते हो, जैसे हम पलटे से इसको पलट रहे हैं, ये वहाँ पर रुक रहा है, ऐसे नहीं फैल रहा है जैसे पहले फैल जाता था। थोड़ी देर ऐसे चलाते रहेंगे और इसको हल्का ठंडा होने देते हैं। तीन चार मिनट हो गई है फ़ैन के नीचे इसको ठंडा करते हुए। अब इतना ही ठंडा करना है, इससे ज़्यादा हम ठंडा नहीं करेंगे। अब एक Barfi की ट्रे ले ले या कोई थाल या प्लेट भी आप ले सकते हो। मैंने ये एक केक टिन ले लिया है और इसके अंदर बटर पेपर लगाकर इसको घी से ग्रीस कर लिया है। बटर पेपर लगाने से Barfi इजीली बाहर निकल जाएगी। केक के सारे मिश्रण को ट्रे में डालकर अच्छे से फैला देंगे। अब इसको चारों तरफ को बराबर अच्छे से फैला देना है।
अच्छी तरह से फैला दिया है। अब सेट होने के लिए चार पाँच घंटे के लिए रख देते हैं। आप चाहो तो इसको पूरी रात भी रख सकते हो। milk cake को रखे हुए छः घंटे हो गए हैं, ये अच्छी तरह सेट हो गया है। अब इसको पलट कर निकाल देते हैं। ये देखो बटर पेपर लगाने से कितनी आसानी से निकल गया। अब बटर पेपर को हटाकर अलग कर देते हैं। ये देखो कितना अच्छा milk cake सेट हुआ है। अब milk cake के पीस तो आप अपने मनपसंद साइज़ में काट ले, छोटे बड़े जैसे भी आपको पसंद हो। ऐसा milk cake आप भी घर में बना सकते हो। बिल्कुल बाज़ार जैसा ही स्वाद आएगा और उतना ही सॉफ्ट बनेगा। इस milk cake को बनाने के लिए हमारा दो किलो दूध लगा है, डेढ़ किलो का हमने मावा निकाला था। ये देखो अभी हम उठाकर भी दिखाते हैं कितना अच्छा और सॉफ्ट danedar milk cake बना है। बस ये ज़रूर ध्यान रखना, milk cake बनाते हुए जो दूध को फाड़ते हैं हल्का सा, उसमें आप ज़्यादा साइट्रिक एसिड ना डालिए, नहीं तो आपका दूध ज़्यादा फट जाएगा। बस एक दो पिंच ही डालना है, जिससे दूध हल्का दानेदार बनेगा। पहले से खोआ ना निकाल कर आप उसको उसी वक्त भी बना सकते हो। वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें।